साथियों नमस्कार। पशु चिकित्सा में जितनी भी दवाइयां काम में ली जाती है, हम हमारे चैनल पर सारी दवाइयों का विस्तार पूर्वक विवरण आप सभी के लिए लेके आएंगे। उसी श्रृंखला में आज आप सभी के अनुरोध पे मैं MIFEX, जो कि एक प्रकार की कैल्शियम मैग्नीशियम बोरोग्लूकोनेट की बोतल है, उसके बारे में पूरा का पूरा विवरण लेके प्रस्तुत हुआ हूं। तो साथियों, वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप सभी का धन्यवाद देना चाह रहा हूं जो आप हमारे चैनल को इतना लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब कर रहे हैं। धन्यवाद आप सभी का। आइए वीडियो शुरू करते हैं। साथियों, आप सभी को पता है कि MIFEX की 450 ml की कांच की बोतल आती है, जो कि आपको अभी वीडियो में दिख रही है। इस बोतल में कैल्शियम, फास्फोरस, मैग्नीशियम और डेक्सट्रोज होता है। अगर मात्राओं की तरफ देखें तो इसमें 8.37 ग्राम कैल्शियम होता है, 5.31 ग्राम फास्फोरस होता है, 2.08 ग्राम मैग्नीशियम होता है। इसके अलावा सबसे ज़्यादा इसमें होता है डेक्सट्रोज, जो कि 90 ग्राम होता है। यानी पूरी एक बोतल में 450 ml में ये मात्राएं इसमें मिली हुई रहती है। कितना फायदेमंद है इसके आप कंटेंट को देख करके पहचान सकते हैं कितना पावरफुल इसमें कंटेंट है। जितना ही पावरफुल कंटेंट है उतनी ही ये असरकारक है। यानी अगर पशु जमीन पे गिरा हुआ है, ब्याने के बाद अक्सर क्या होता है कि मिल्क फीवर नाम की बीमारी हो जाती है, यानी अचानक से कैल्शियम का लेवल जो है पशु के ब्लड में वो कम हो जाता है और लेवल कम होने की वजह से पशु बैठ जाता है। यहाँ तक कि अगर समय पे इलाज ना हो तो पशु की जान भी चली जाती है। और उस कंडीशन में अगर MIFEX चढ़ाई जाए तो ये अकेली MIFEX उसे जीवनदान दे देती है और विद इन पंद्रह मिनट, यानी पंद्रह मिनट के अंदर अंदर पशु खड़ा हो जाता है और जुगाली करने लग जाता है। एक चमत्कारिक असर होता है। लेकिन इसका अगर सही तरीके से इस्तेमाल नहीं किया जाए तो ये पशु की जान भी ले लेती है। अगर मान लीजिए इसको स्पीड से चढ़ा दिया गया हो, या हाई टेम्परेचर में चढ़ा दिया गया हो, या इसे खुद को गर्म नहीं किया गया हो, या किसी अनट्रेंड आदमी द्वारा यूं ही चढ़ा दिया जाता है, तो ये नुकसानदायक भी हो सकती है। ये किन किन बीमारियों को रोकती है या किन किन बीमारियों में ये काम करती है, तो पहला मैंने आपको जानकारी दे दी है मिल्क फीवर। मिल्क फीवर में ये बहुत ही अच्छा काम करती है। इसके अलावा जब इसमें मैग्नीशियम होता है तो इसी वजह से ये मैग्नीशियम टिटनाई, जिसे हम ग्रास टिटनाई बोलते हैं, उसमें भी बहुत ही अच्छा काम करती है। मैग्नीशियम टिटनाई में क्या होता है कि पशु एकदम से ताने खाने लग जाता है, बहुत ही ज़्यादा मुंह को एकदम से कंपन कराना और कंडीशन बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाती है। उसके लिए हमने एक अलग वीडियो में जानकारी दी थी, जो वीडियो डिस्क्रिप्शन में है, आप देख लेना कि मैग्नीशियम टिटनाई को कैसे हैंडल करते हैं। तो उसमें MIFEX का बहुत ही अच्छा रोल होता है। इसके अलावा साथियों, कई बार रिकेट्स नाम की बीमारी हो जाती है जो कैल्शियम की कमी की वजह से होती है, हड्डियां एकदम से मुड़ जाती है।
उस कंडीशन में भी अगर MIFEX का इस्तेमाल किया जाए तो बहुत ही अच्छा फ़ायदा मिलता है। इसके अलावा पाइका, पाइका का मतलब है कि अखाद्य चीज़ें जो खाने लायक चीज़ें नहीं है और वो अगर हमारी गाय भैंस खाने लग गई है तो MIFEX चढ़ा करके उसे रोका जा सकता है। इसके अलावा फ्रेंड्स एनीमिया, यानी खून की कमी, अगर एनीमिया हुआ है तो उस कंडीशन में भी MIFEX का बहुत अच्छा रोल होता है। ये सपोर्टिव थेरेपी में बहुत अच्छा काम करती है। इसके अलावा इसका मुख्य रोल होता है डाउनर काउ सिंड्रोम, यानी जिसमें गाय या भैंस जो है वो बैठ जाती है, खड़ी नहीं हो पाती, बैठे बैठे खाती पीती रहती है लेकिन खड़ी नहीं हो पाती, जैसे पैरालिसिस में होता है। पैरालिसिस में एक अंग काम करना बंद कर देता है, उसी प्रकार से डाउनर काउ सिंड्रोम में भी, यानी पैरालिसिस और डाउनर काउ सिंड्रोम दोनों में MIFEX का बहुत ही अच्छा रोल होता है। ये यहाँ पे सपोर्टिव थेरेपी में बहुत अच्छा काम करती है। इसके अलावा साथियों, कभी भी कैल्शियम की कमी हो जाए, यानी जिसे हम हाइपोकैल्सीमिया बोलते हैं, हाइपोकैल्सीमिया का मतलब शरीर में ब्लड में कैल्शियम की कमी हो गई है। अगर ब्याने के तुरंत बाद हाइपोकैल्सीमिया होता है तो वो मिल्क फीवर कहलाता है, लेकिन कैल्शियम की कमी तो कभी भी हो सकती है। तो अगर कैल्शियम की कमी है तो उसमें MIFEX बहुत ही अच्छा काम करती है। इसके अलावा फ्रेंड्स आपने देखा होगा पेशाब में खून आना, जिसे हम पीपीएच बोलते हैं, तो हिमेचूरिया भी बोलते हैं। तो हिमेचूरिया में भी इसका बहुत अच्छा रोल होता है, क्योंकि इसमें फास्फोरस की जो मात्रा है वो 5.31 ग्राम होती है, जो कि एक अच्छी मात्रा है। पशु को अगर मिलती है तो जो खून आ रहा है वो रुक जाता है। इसके अलावा अंत में आते हैं कीटोसिस की तरफ, जो कि शुगर लेवल कम होने की वजह से ब्याने के बाद होने वाली बीमारी है। कीटोसिस में भी, क्योंकि इसमें डेक्सट्रोज अच्छा होता है, 90 ग्राम तक डेक्सट्रोज होता है, तो MIFEX कीटोसिस में भी बहुत ही अच्छा काम करती है। लेकिन MIFEX का इस्तेमाल जो अनुभवी डॉक्टर है या जो प्रशिक्षित डॉक्टर है वो अगर सही तरीके से करते हैं तब तो बहुत ही अच्छा है। अगर अनुभवी या प्रशिक्षित डॉक्टर की अनुपस्थिति में कहीं लगा दी जाती है अनट्रेंड आदमी के द्वारा, तो ये पशु की जान भी ले लेती है। तो किन किन बातों का हमें ध्यान रखना है ये भी आइए मैं आपको जानकारी दे देता हूं। तो बातों में पहली चीज है पशु का टेम्परेचर, यानी पशु का तापमान कितना है जब आप उसे MIFEX चढ़ा रहे हैं। तो तापमान जो है वो हमेशा नॉर्मल या नॉर्मल से जब कम होता है तभी हमें MIFEX का इस्तेमाल करना है, अदरवाइज MIFEX का इस्तेमाल खतरनाक हो सकता है। और MIFEX के इस्तेमाल से जितनी भी मौतें होती है वो सारी की सारी एक ही कारण की वजह से होती है, और वो है हार्ट ब्लॉक, यानी पशु का हार्ट जो है वो ब्लॉक हो जाता है और तुरंत शॉक में आकर के पशु की मृत्यु हो जाती है। तो पहला ध्यान रखने वाला बिंदु है वो है पशु का टेम्परेचर। सेकंड जो बिंदु है वो है उस बोतल का टेम्परेचर, यानी MIFEX की बोतल जो हम चढ़ा रहे हैं उसका टेम्परेचर कितना है। उसका टेम्परेचर भी 102 होना जरूरी है जब आप पशु को चढ़ा रहे हैं।
ऐसा नहीं कि पशु का जितना टेम्परेचर है, कई बार क्या होता है कि कई पूछते हैं कि सर पशु का टेम्परेचर 95 था तो हमने लगभग 95 के आसपास उसको गर्म किया और चढ़ा दिया, तो ऐसा नहीं है। पशु का जितना नॉर्मल टेम्परेचर होता है उस नॉर्मल टेम्परेचर पर हमें उसे गर्म करना है। और गर्म भी कैसे करना है, गर्म पानी लेंगे, बाल्टी में डालेंगे और फिर उसमें उसको डुबो देंगे, तो लगभग जितना टेम्परेचर पशु का होता है उतने टेम्परेचर तक उस बोतल को गर्म करना जरूरी होता है। यह है दूसरा बिंदु। इसके बाद आता है तीसरा और प्रमुख बिंदु, वो है कि इसे हमेशा इंट्रावीनस यानी आईवी ही चढ़ाना चाहिए, वो भी बिल्कुल स्लो यानी धीरे धीरे, ड्रॉप बाय ड्रॉप। ऐसा ना हो कि ज्यों ही चालू किया और तेज कर दिया, पशु शौक में आ सकता है, हार्ट ब्लॉक हो सकता है। इसलिए इसे हमेशा ड्रॉप बाय ड्रॉप ही चढ़ाना चाहिए। और शुरुआत में जब हम स्टार्ट कर रहे हैं उस समय तो बिल्कुल धीरे धीरे ड्रॉप गिरी, ड्रॉप गिरी, ड्रॉप गिरी ऐसे चढ़ाना चाहिए, ना कि स्पीडली, क्योंकि शुरुआत में अगर स्पीड कर देते हैं तो भी हार्ट ब्लॉक होने के चांसेस रहते हैं। इसके अलावा इसे चढ़ाने के लिए जो प्रमुख बात है वो यह है कि क्या वो पशु जिसे हम चढ़ा रहे हैं वो कैल्शियम लेने के लायक है, क्या उसमें वास्तव में कैल्शियम की कमी है, ये परखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। क्यों? क्योंकि ये अगर ज्ञान नहीं होगा, पहले से अगर पशु के शरीर में बहुत ज़्यादा कैल्शियम है और हम ऊपर से कैल्शियम देते जा रहे हैं तो उससे भी हार्ट ब्लॉक हो जाता है और हाइपर कैल्शियमिया होने की वजह से भी पशु की डेथ हो जाती है। तो उस कंडीशन को भी हमें मद्देनज़र रखना है। इसलिए फ्रेंड्स, जब भी MIFEX लगाई जाती है सिर्फ अनुभवी और जो पशु चिकित्सक हैं उनकी मौजूदगी में ही लगनी चाहिए। ऐसा ना हो कि कोई भी अनट्रेंड आदमी MIFEX लगाने लग गया तो पशु को दिक्कत हो सकती है और बहुत बड़ा नुकसान हो सकता है। इसके अलावा बात करते हैं प्रेगनेंसी की। तो जहां पे भी पशु चिकित्सक को लगता है कि वास्तव में प्रेगनेंसी में भी कैल्शियम की कमी है तो इसे चढ़ाया जा सकता है, अदरवाइज इसे इग्नोर कर दें तो अच्छा रहेगा। इसके अलावा अगर मात्रा की तरफ देखा जाए तो मात्रा जो निर्धारण है वो कितनी कमी है, यानी कैल्शियम के लिए चढ़ा रहे हैं तो कैल्शियम की, फास्फोरस के लिए चढ़ा रहे हैं तो फास्फोरस की, मैग्नीशियम के लिए चढ़ा रहे हैं तो मैग्नीशियम की या डेक्सट्रोज की कितनी पशु के शरीर में कमी है उसके हिसाब से MIFEX की मात्रा निर्धारित होती है। कई बार एक बोतल पर्याप्त रहती है तो कई बार एक बोतल से काम नहीं होता तो थोड़ी सी मात्रा को और बढ़ाना पड़ता है। इसके अलावा साथियों एक बात और है जो प्रमुख रूप से ध्यान रखने की है, वो ये है कि आईवी ड्रिप लगाने से पहले हमें अच्छी तरीके से चेक कर लेना चाहिए कि जो बोतल हम पशु को लगा रहे हैं उसमें कोई कचरा या कोई कण अंदर तैरता हुआ तो नज़र नहीं आ रहा है। यानी जो सॉल्यूशन वो है वो एकदम से पारदर्शी होना चाहिए, ना कि उसमें कोई कचरा हो। तो अगर ऐसी कंडीशन हो तो वो बोतल पशु को ना चढ़ाए तो बहुत अच्छा रहेगा, नहीं तो कोई नुकसान कर सकती है।
इसके अलावा साथियों, आपको किस मेडिसिन के बारे में जानना है या आप कौन से मिनरल्स के बारे में जानना चाहते हैं, अगर आप हमें कमेंट करेंगे तो हम आपको उसी पे वीडियो बना करके ज़रूर देंगे, उसकी पूरी की पूरी डिटेलिंग करेंगे। इसके अलावा अगर आप गाय भैंस का इलाज प्रेक्टिकली देखना चाहते हैं तो आपको ये जो लोगो दिख रहा है वेट्स क्लब इन हिंदी, इसमें विजिट करके सब्सक्राइब कर लें। और बकरियों के लिए हमारा चैनल है बकरी का इलाज और देखभाल।